Hello students, good morning. Welcome to your own YouTube channel Learn English with Pradeep. Students, preposition की सीरीज़ में आज हम लोग पढ़ने वाले हैं use of beside, use of besides, behind और आफ्टर का प्रयोग करना। किस प्रकार से हम लोग इनका प्रयोग करते हैं, इसका हिंदी अर्थ क्या होता है और इसके रूल्स ऑफ ट्रांसलेशन कौन-कौन से हैं। तो शुरुआत करते हैं पहले नंबर से, शुरुआत करते हैं ट्वेंटी नंबर से। इसका पहला है जैसे बिसाइड्स, बिसाइड्स का प्रयोग करना। ये हमने एमंग तक लास्ट क्लास में पढ़ लिया था। एमंग क्या होता है, हालांकि एमंग मीन्स दो व्यक्तियों के बीच में, between means sorry among means दो से अधिक व्यक्तियों के बीच में और बिटवीन मीन्स दो के बीच में होता है। हम लोग इसका अध्ययन लास्ट क्लास में कर चुके हैं। आज हम लोग पढ़ेंगे बिसाइड। बिसाइड मीन्स में, पास या बगल में भी होता है। बिसाइड मीन्स में, अर्थात कोई पास में हो कोई बगल में हो, उसके लिए हम लोग बिसाइड का प्रयोग करते हैं। जैसे I saw cat sitting beside me, मैंने एक बिल्ली को अपने पास बैठे हुए देखा। I saw cat sitting beside me, मैंने एक बिल्ली को अपने बगल में बैठे हुए देखा। अर्थात जहाँ पर बगल में की बात हो रही होती है, जहाँ पर बगल में की बात हो रही होती है, वहाँ पर हम लोग उसके लिए बिसाइड का प्रयोग करते हैं। Beside, I saw a cat sitting beside me, मैंने एक बिल्ली को अपने बगल में या अपने पास बैठे हुए देखा। उसी के उसी के स्थान पर अगर हम लोग बिसाइड की चर्चा करें तो बिसाइड मीन्स होता है अतिरिक्त, के अतिरिक्त, अर्थात I saw a cat besides a mango, मैंने एक बंदर के अतिरिक्त एक बिल्ली को भी देखा। बिसाइड मीन्स के बगल में, लेकिन एस लग जाने से इसका अर्थ हो जाता है अतिरिक्त, अर्थात मैंने बिल्ली के अतिरिक्त एक बंदर भी देखा, मैंने एक बंदर के अतिरिक्त एक बिल्ली को भी देखा। I saw a cat besides a monkey, I saw a cat, मैंने एक बिल्ली को देखा, besides a mango, besides a monkey, एक मंकी के अतिरिक्त। उसी प्रकार से हम लोग जानेंगे behind, use of behind. Behind means होता है पीछे, बिहाइंड को हिंदी अर्थ होता है पीछे। इसका उपयोग कैसे करते हैं? स्थान की ओर संकेत हो तथा वस्तु स्थिर हो। क्या? स्थान की ओर संकेत किया गया हो और वस्तु स्थिर हो तो उसके लिए हम लोग पीछे के लिए बिहाइंड का प्रयोग करते हैं। जैसे the thief is standing behind the door, चोर दरवाजे के पीछे खड़ा है। यहाँ पर क्या है? स्थान की ओर संकेत हो और वस्तु स्थिर हो। चोर स्थिर है, स्थान की ओर संकेत किया जा रहा है, तो यहाँ पर हो जाएगा the thief is standing beside the door, चोर दरवाजे के पीछे खड़ा है। इसके लिए हम लोग इसका प्रयोग करेंगे, बिहाइंड का प्रयोग करेंगे हिंदी में पीछे के लिए। आफ्टर का प्रयोग कैसे करना है? आफ्टर मीन्स भी पीछे होता है, चलती हुई वस्तु के लिए। आफ्टर, आफ्टर मीन्स बाद में भी होता है, इसका प्रयोग हम लोग पिछले वीडियो में कर चुके हैं। लेकिन यहाँ पर जब चलती हुई वस्तु के लिए हम लोग पीछे का प्रयोग करते हैं तब कैसे करते हैं देखिएगा। The police is running after the thief, police चोर के पीछे दौड़ रही है। यहाँ पर आफ्टर मीन्स देखिए पीछे हो रहा है, आफ्टर मीन्स बाद में होता है, लेकिन यहाँ पर आफ्टर मीन्स पीछे हो रहा है। कैसे?
जब चलती हुई वस्तु हो तो उसके लिए हम लोग आफ्टर का प्रयोग करते हैं, पीछा करने के लिए या पीछे चलने के लिए। The police is running after the thief, police चोर के पीछे दौड़ रही है। इस प्रकार से ये मोस्ट इंपॉर्टेंट 23 प्रीपोजिशंस थे जिनका अध्ययन हम लोगों ने प्रीपोजिशन की सीरीज़ में किया। So guys, thanks for watching the video. जय हिंद, वंदे मातरम।